Hello students, welcome to Study Center with Devrishi Bhardwaj. Today's math question for you is, in the given figure, two straight line AB and CD intersect at a point O. If AOC is equal to 42 degree, find the measure of each of the angles. देखो क्या कहा गया क्वेश्चन में, कहा गया है कि AB और CD दो लाइन हैं और वो इंटरसेक्ट ऊपर करती हैं, ठीक है, और हमको गिवन है कि AOC 42 degree का है, तो हमको फाइंड करना है AOD, BOD and COB। हमको ये तीनों Angles फाइंड करने हैं। तो देखो बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर हम बात करते हैं AOC हमको गिवन है और हमको पता है कि CD एक स्ट्रेट लाइन है, CD straight line है ना, अगर CD straight line है तो जो एंगल बनेगा वो 180 का होगा। कौन सा वाला, एक तो ये यहाँ से लेकर और यहाँ तक, इन दोनों को प्लस कर दें हम तो 180 का एंगल बनेगा, क्योंकि CD एक स्ट्रेट लाइन है। तो देखो अगर टोटल एंगल ये 180 का है, लेकिन ये एंगल तो 42 का दे रखा है, तो ये एंगल कितने का हुआ, तो हम 180 में से 42 को माइनस करके इसको फाइंड कर सकते हैं। रीज़न क्या होगा, क्योंकि लीनियर पेयर भी बोल सकते हैं हमको, या स्ट्रेट लाइन या स्ट्रेट एंगल भी बोल सकते हैं। तो देखो हम क्या करेंगे, हम फाइंड करेंगे angle AOD। Angle AOD क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 180 minus angle AOC, angle AOC, ये इस तरीके से। तो 180 में से हम AOC की वैल्यू कितनी है, 42 है, 180 में से हम 42 को माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो I hope ये फर्स्ट पार्ट आपको समझ में आ गया। फिर हम बात करते हैं BOD की। तो BOD देखो, AOC और BOD तो इक्वल होने चाहिए, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल तो इक्वल होना चाहिए। क्यों? क्योंकि वर्टिकल अपोजिट, इसका रीजन क्या होगा, वर्टिकल अपोजिट, ठीक है। तो ये भी 42 का हो गया। और अभी हमने AOD find कर लिया है फर्स्ट पार्ट में, तो BOC इसके इक्वल ही होना चाहिए क्योंकि वर्टिकल अपोजिट। तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस को कर सकते हैं। अब देखो मैं आपको प्रॉपर तरीके से करना बताता हूँ। देखो डायग्राम हमारे पास है, अब हमको क्या गिवन है, A B and C D intersect at O and C D is a straight line, C D straight line है, तो हम क्या कह सकते हैं कि C O A plus A O D is equal to one eighty. समझ में आ रहा है ना? डायग्राम को फिर से देखो, जैसे मैं बोलता हूँ सी ओ ए, तो डायग्राम में देखो सी ओ ए, ठीक है, 42 का दिख, दिख रहा है, plus A O D, A O D one eighty. Diagram में आपको समझ में आया? देखो मैंने कहा सी ओ ए ये वाला एंगल और AOD ये वाला एंगल, इन दोनों को हम ऐड कर दें तो 180 का हो जाएगा, लीनियर पेयर, ठीक है, लीनियर पेयर बोल सकते हैं इसको, या स्ट्रेट एंगल।
ओके, अब इनकी वैल्यू पुट कर देते हैं। सी ओ ए की वैल्यू 42 और AOD हमको फाइंड करना है is equal to one eighty, तो 42 आके माइनस हो जाएगा 180 से, तो AOD की वैल्यू 138 आ गई, AOD की वैल्यू आ गई 138। अब देखो सी ओ ए और B O D, C O A, C O A diagram में देखो और BOD ये वर्टिकल अपोजिट हैं, ठीक है, तो इक्वल होंगे, तो आंसर 42 ही आ जाएगा सी ओ ए का, या हम कहें BOD का। BOD का आंसर हमको चाहिए तो 42 आ गया। अब हम बात करते हैं COB की, तो COB और AOD ये भी तो वर्टिकल अपोजिट हैं, तो दोनों का वैल्यू इक्वल आएगी और आंसर आ जाएगा 138। थर्ड पार्ट का आंसर भी हमारा आ जाएगा। सो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर आपने किसी और मेथड से किया, आपने वर्टिकल अपोजिट ना करके स्ट्रेट लाइन से ही फाइंड किया, स्ट्रेट लीनियर पेयर से ही फाइंड कर रहे हो आप अदर एंगल, तो उससे भी करके देखोगे आपका आंसर सेम आएगा। तो आप अपने मेथड से करने की कोशिश करो और बताओ कि आपका आंसर सेम आता है कि नहीं आता है, ठीक है। तो कमेंट करो अगर आपका आंसर सेम आता है तो येस, और अगर सेम नहीं आता है तो बताओ कि आपका आंसर क्या आ रहा है, ठीक है। तो आंसर वैसे सेम ही आएगा, आप सॉल्व करो खुद से। और वीडियो अच्छी लगी हो तो don't forget to like, share and subscribe, and thanks for watching.